प्री शात्रम शात्राओं में आपका हिंदी विषय का सिक्षक महेंदर दाकर और आज हम पढ़ेंगे हमारे काविखंड का अठवा अध्याय जिसका नाम है हे भूक मत मचल हे मेरे जुही के फूल जैसे इश्वर और जिसकी कव्यत्री है अक्क महादेवी अक्क महादेवी का जन्म बार्वी सदी में करनाटक के उड्डू तरी गाउं जिला सिव मोगा में हुआ आपकी प्रमुक रचना है हिंदी में वच्चन सोरब नाम से अंग्रेजी में स्पीकिंग आफ सिवा अब हम हमारी कविता को समझेंगे हे भूक मत मचल प्यास तडप मत हे नीन मत सता क्रोध मचा मत उथल पुथल हे मोह पास अपने ढीले कर लोब मत ललचा हे मद मत कर मद होश इर्शया जला मत ओ चराचर मत चूक अउशर आई हू संदेश लेकर चन्न मलिक कारजुन का प्रस्तूत काव्यांस पाठ्टि पुस्तक आरो भाग एक से अउतरित किया गया है इसकी कवित्री अक्क महादेवी जी है उक्त काव्यांस में कवित्री ने इंद्रियों पन यंतरन रखने का संदेश देते वे लिखा है कि हे भूग तुम मचल कर मुझे मत सता सांसारिक प भूल जाता है हे क्रोध तु उथल पुथल मत मचा क्योंकि तेरे कारण मनुष्य का विवेक नश्ट हो जाता है हे मोह पास अपने ढिले कर वह मोह को कहती है कि वह अपने बंधन ढिले कर दे तेरे कारण मनुष्य दूसरे का अहित करने का सोचता रहता है लोब मत लल्चा ह हे लोब तु मानव को लल्चाना छोड़ दे हे अंकार तु मनुष्य को अधिक पागल न मना इर्शिया जला मत इर्शिया तु मनुष्य का जलाना छोड़ दे ओ चराचर मत चूक अउसर वेस रष्टी के जड़ चेतन जगत को संबोधित करते वे कहती है कि तुम्हारे पास सीव की भक्ती का जो सुनहरा आउसर है उससे चूकना मत मैं तुम्हारे लिए सीव का संदेश लेकर आई हूँ ग्रंतों में परमेश्वर की प्राप्ती ही मानव जीवन का परम लक्ष है हे मेरे जूही के फूल जैसे इश्वर मंगवाओ मुझसे भीक और कुछ इसा करो कि भूल जाओं अपना घर पूरी तरह जूली फेलाओं और न मिले भीक कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को तो वह गिर जाए नीचे यदी में जुकू उसे उठाने तो कोई कुट्ता आ जाए और उसे छपट कर छीन ले मुझसे प्रस्तूत का व्यांस में कवीत्री इश्वर के प्रती पूर्ण शमर्पन का भाव व्यक्त करते वे अपने अहंकार को नश्ट करके इश्वर में विलीन हो जाना चाहती है वो प्रातना करती है कि हे मेरे जुही के फूल जैसे इश्वर अर्थात हे जुही के फूल समान कोमल वपरोपकर इश्वर मंगवाओ मुझसे भीग आप मुझसे ऐसे कारी करवाईए जिनसे मेरा अहंकार अहं भाव नश्ट हो जाए आप ऐसी परिस्तित्या निर्मित कीजिए जिनसे मुझे भीग मांगनी पड़े और कुछ ऐसा करो कि भूल जाओ अपना घर पूरी तरह मेरे पास कोई साधन न रहे आप ऐसा कुछ कीजिए कि मैं पारिवारिक मुझसे दूर हो जाओ घर का मुझ सांसारी चक्र में उलजने का मुख्य कारण होता है घर के भूलने पर इश्वर का घर ही लक्ष रह जाता है वह आगे कहती है कि जब वह भीक मांगने के लिए जोली फिलाए तो उसे भीक नहीं मिले अर्थात कोई उसे भीक ना दे इश्वर ऐसा कुछ करे कि उसे भीक भी नहीं मिले यदि कोई उसे कुछ देने के लिए हाथ आगे भी बढ़ाए तो वह वस्तू नीचे गिर जाए और यदि में जुखू उसे उठाने अगर कोई वस्तू नीचे गिर जाए और इस प्रकार वह सहायता भी बेर्थ हो जाए उस गिरे हुए पधार्त या वस्तू को वह उठाने के लिए जुके तो कोई कुट्ता उसे जवट कर छीन ले जाए कवीत्री त्याक की पराकाष्ठा को प्राप्त करना चाहती है वह मान अपमान की सीमाओं से बहार निकल कर इश्वीर में विलीन हो जाता थी है अर्थात वह इश्वर में समाना चाहती है विलीन होना चाहती है इश्वर के प्रती पूर्ण शमरपन भाव की अभिवेक्ती यहां पर कवीत्री ने की है वह घर सांसाइक मो माया को छोड़ना चाहती है इस प्रकार यहां मीत हमारी कवीता दो वचन पाठेकरम में सामिल थी, प्रथम वचन में इंद्रियों पर नियंतरण का संदेश दिया गया है, यहां प्रेम भरा मनुहार है, कवेतरी चाहती है कि मनुश्य का अपनी इंद्रियों और मनविकारों पर विजे प्राप्त करनी च शिव के प्रती शमरपन वेक्त है सिव की अनन्य भग्त अक्क महादेवी अपने प्रभू की अनुकमपा के लिए हर भोतिक वस्तु से अनासक्त या विरक्त रहना चाहती है वे एसी निसकाम इस्तिती की कामना करती है जिससे उनका अहम भाव पूर्णतह विलीन हो जाए वह इश्वर को जूही के फूल के समान बताती है वह कामना करती है कि है इश्वर उससे ऐसे काम करवाए जिससे उसका अहंकार समाप्त हो जाए वह उससे भीक मंगवाए फिर चाहे उसे भीक मिले या न मिले अर्थात भीक न मिले वह उसे सांसारिक बंधनों से मुक्त कर दे जब कोई उसे कुछ देना चाहे तो वह वस्तु नीचे गिर जाए और जब वह उसे उठाने के लिए जुके तो कोई कुट्ता आकर उस वस्तु को छपट कर ले जाए कवीत्री का एक मात्र काम सीवत हुया परमात्मा की प्राप्ती है इस प्रकार इस कवीता में कवीत्री ने अपने मोह वह अहंकार का त्याक करने के लिए प्रभू से प्रात्ना की है और वह पूर्ण तरीके से प्रभू में विलीन होना चाहती है